हर एक एम्प्लॉय को सैलरी मिल जाता है। दो तरीके के एम्प्लॉय हैं मेरे साथ, जो भी जितने भी फ्रेंड वगैरह जॉब करते हैं ना, मैंने पूछा कि भैया आपको सैलरी मिलता कब है? कुछ तो फ्रेंड ऐसे बोलते हैं भैया तीस तारीख को, चाहे संडे हो मंडे हो, तीस के तीस अकाउंट में आ जाता है, यानी महीने के एंड में। कुछ बोलते हैं एक से दस के बीच में आता है, ऐसा सुना है आपने? कुछ लोगों का एकदम करेक्ट टाइम पे और कुछ का टाइम होता है, आता जरूर है एक से दस। तो अगर मैं बात करूँ तो कुछ लोगों का तीस तारीख को सैलरी जिसका आता है, और कुछ लोगों ने बोला सर हमारा सैलरी ड्यू होता है एक तारीख को, वन टू टेन कभी भी आ सकता है। तो इसे बोलेंगे हमारा ड्यू जो हुआ ना वो लास्ट डे ऑफ मंथ हो गया, ये यही बोलेंगे लास्ट डे ऑफ, और ये first day of next month बोलूँगा इसे तो, क्योंकि फर्स्ट डे ऑफ मंथ बोलूँगा तो जिस दिन जाओगे आज ज्वाइन करा बोलोगे लाओ सैलरी, ऐसा तो हो नहीं सकता, एक महीना काम तो करोगे ना, तो first day of month. Sir दोनों ही कंडीशन में आपका साल, मुझे बताइए ईयर कितने टाइम का होता है, कितने महीने का होता है? चाहे आपको सैलरी इतना मिला हो पूरे साल में आपको बारह महीने का ही सैलरी मिलेगा, और चाहे आपका ये हो तब भी आपको पूरे साल में बारह महीने का ही सैलरी मिलने वाला है। एग्री? ऐसा तो नहीं है जिसको एक तारीख को मिलता है उसको तेरह महीने का मिल जाएगा एक साल में, नहीं है ना। मैं बोनस की बात नहीं कर रहा यहाँ पे फिलहाल, सिर्फ प्योर सैलरी की बात कर रहा हूँ। कुछ ऐसा तो नहीं है जिसको लास्ट डे मिलता है उसके एक एक्स्ट्रा मिल जाएगा, नहीं। प्रॉब्लम कब आता है, हमें ना पूरे साल की सैलरी निकालनी है, ईयर की सैलरी निकालनी है। मैं सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछता हूं, आप बताइएगा मुझे, ईयर का सैलरी निकालना है मुझे, एक चार दो हजार बीस से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 का सैलरी बताइए। और सैलरी जो होता है लास्ट डे होता है, और मेरी सैलरी पाँच हजार रुपये महीने की है, तो बताइए पूरे साल में क्या सैलरी होगा। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है ये, कोई लगेगा क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं। साठ हजार ऑब्वियस है, अप्रैल में मिलेगा, मई में भी मिलेगा, जून में भी मिलेगा, जुलाई में भी मिलेगा, यानी बोला सर यहाँ पे सैलरी आपकी होगी साठ हजार। मैंने कहा कि सेम मैं पॉइंट यहाँ पे अगेन रखता हूँ, बस पॉइंट चेंज क्या करूँगा। मैंने कहा जो मिलेगा हमें सेम यही रहेगा, बस फर्क इतना है कि ये है फर्स्ट डे ऑफ नेक्स्ट। मैंने अगेन पांच हजार बोला, अब बताइए कितना सैलरी मिलेगा? अगेन सिक्सटी थाउजेंड।
यानी आपका सैलरी अगेन पूरे साल का सिक्सटी थाउजेंड। जितने बच्चे लाइव में जुड़े हुए भाई वो भी जवाब देंगे साथ के साथ, ठीक है। जिसका लाइक अगर बोलते हैं कि ऐप में कोई प्रॉब्लम, एक बार क्लोज करके चालू करके सही हो जाएगा। सर हो रहा है सच में, चल नहीं रहा मेरा शुरू से। एक बार और बच्चों का भी बताइए भैया, क्या आपका जो वीडियो सामने है उसमें कोई दिक्कत है? अगर सभी बच्चों को आ रहा है तो मुझे दोबारा से लॉगिन करना पड़ेगा सिस्टम में। अगर क्लियर है सभी बच्चों का तो, तो कुछ का एरर हो सकता है, वो एप्लीकेशन क्लोज करके फिर चला लेंगे। सारी चीज़ें क्लियर है आपके, बताइए। ओके ठीक है, चलिए आपने ये बताया। अब मैं एक और साधारण बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन, देखो ये ना आप देखोगे ना तो बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, जैसा आपने जवाब दिया यही रहता है। लेकिन एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है ना तो मैंने देखा है, जब मैं पेपर भी कई बार मैंने देखा है तो बच्चे मैक्सिमम गलत कर देते हैं स्टार्टिंग में, क्योंकि अगर आपका बेसिक सैलरी गलत निकाल लोगे ना तो पूरा क्वेश्चन गलत होता है, क्योंकि सब कुछ उसी के ऊपर परसेंटेज डिपेंड करेगा। मैं आपके सामने दो साल में ड्रॉ करता हूं, चलिए मैं इसी के आगे कर लेता हूं। ये इसके लिए है बारह महीने और ये इसके लिए है बारह महीने। अगर मैं यहां पे पूछूं आपसे साठ हजार मिला है वो कब से कब तक का मिला है, बता सकता है कोई? अप्रैल टू मार्च। मैं थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं, अप्रैल टू मार्च। ये कब से कब तक का मिला है? सेकंड जो है ये वाला कब से कब तक का सैलरी मिला है? यानी मैक्सिमम स्टूडेंट कह रहे हैं सर डिट्टो। एक बार चलिए चेक करते हैं, अप्रैल से अप्रैल, चलिए एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए यहां अप्रैल है, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब और ये मार्च। अप्रैल वाला अप्रैल में मिल गया होगा, मई वाला मई में, जून वाला जून में, जुलाई वाला जुलाई में, अगस्त वाला अगस्त में मिलेगा क्योंकि लास्ट डे है। सितंबर वाला सर सितंबर में, अक्टूबर वाला अक्टूबर में, नवंबर वाला नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब और मार्च। ये बात तो आपका आंसर बिल्कुल ठीक था सर।
क्योंकि अप्रैल से लेके मार्च तक मिला होगा। लेकिन यहाँ चेक करते हैं, फिर से हम लगाते हैं यहाँ पे अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब और मार्च। सर अप्रैल की सैलरी और जून में, यानी हर महीने सैलरी तो मिल रहा है लेकिन उस महीने का नहीं मिल रहा, पिछले महीने का मिल रहा है। क्लियर? तो सर मार्च की सैलरी तो मार्च की तो नहीं मिली, तो यानी अगर हम काउंट करें तो 11 महीने हुए, लेकिन फिर भी हम अप्रैल में सैलरी लेंगे तो अप्रैल में कौन से वाला लेंगे? पिछले साल का मार्च वाला। कौन सा लेंगे हम? यानी ये काउंट होगा यहां से लेके, क्योंकि मार्च वाला सर मिलना नहीं है, तो मार्च टू नहीं, मार्च टू मार्च थोड़ी रहेगा, मार्च टू फेब, क्योंकि मार्च वाला तो मिलेगा ही नहीं ना। मैं सैलरी पैसे हाथ में आने की बात नहीं कर रहा, मैंने मैं मैं ये नहीं कह रहा कि इस महीने की कमाई की, मैं बोल रहा हूं पैसे हाथ में जो आएंगे। मार्च वाले पैसे तो हाथ में आ ही नहीं सकते। हाँ मार्च में पैसे मिलेंगे लेकिन मिलेगा कौन से वाला? पिछले महीने का। तो यहां पे थोड़ा सा चेंज हो रहा है, देख रहे हो, March to March, sorry March to Feb. Sir इतने सारे दिमाग क्यों लगाया जा रहा है? आपसे साल की सैलरी पूछेगा ना, प्रॉब्लम पता है कब आएगा? जब आपका इंक्रीमेंट लग जाता है। आपका जब क्या लगेगा? इंक्रीमेंट। देखिए सर, मैंने कहा आपका सैलरी आपको एक चार, मैंने कहा आपको एक चार दो हजार इक्कीस से इकतीस तीन दो हजार बाईस तक का डिटेल मैं देने जा रहा हूं। आपका सैलरी बीस हजार रुपए है, बट फेब के मंथ में या मान लेते हैं जैन के मंथ में फर्स्ट जैन को इंक्रीमेंट लगा, आपका इंक्रीज हो गया बाय फाइव थाउजेंड, यानी स्टार्टिंग में आपका था बीस हजार और फेब के मंथ में आपका इंक्रीमेंट, जैन के मंथ में इंक्रीमेंट लग गया कितना? तो सर जैन में मेरा बीस हजार सैलरी नहीं मिला होगा, पच्चीस हजार रुपये मिला होगा। समझ रहे बात को? जैन में कितना मिला होगा? अब मैं जानना चाहता हूं अगर लास्ट डे ऑफ मंथ का कॉन्सेप्ट हो तो कितनी टोटल सैलरी आएगी और first day of the month का कॉन्सेप्ट हो तो कितनी सैलरी आएगी। दो पॉइंट मेरे क्वेश्चन है, क्वेश्चन समझ में आया मैं क्या पूछ रहा हूं? अगर लास्ट डे हो लास्ट डेट ड्यू हो तो सैलरी कितनी आएगी? तो सर सैलरी कितनी आएगी? अप्रैल से लेके दिसंबर तक नाइन मंथ तक तो रहेगी बीस हजार, कोई इंक्रीमेंट है नहीं क्योंकि उस महीने की सैलरी उसी महीने मिल रही है हमें, और तीन महीने तक हमें मिलेगा पच्चीस पच्चीस हजार, दैट इज आपका ये आ जाएगा एक लाख अस्सी हजार और ये आ जाएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज और ये आ जाएगा दो लाख पचपन। टाइमलाइन पे भी देख सकते हो आप इसको। कुछ बच्चों को जैसे कई बार कंफ्यूजन होगा सर कैसे हो क्या रहा है यहाँ पे, तो उनके लिए है ये अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, मार्च। ठीक है, चलिए सर यहां की बात करते हैं हम। अप्रैल वाली सैलरी मिल गई होगी अप्रैल में, और अप्रैल में सैलरी कितनी रही है? मई वाली मई में मिल गई बीस हजार, जून वाली जून में, इसका मतलब जुलाई वाली जुलाई में, अगस्त वाली अगस्त में, सितंबर वाली सितंबर में, अक्टूबर वाली अक्टूबर में, नवंबर वाली नवंबर में, दिसंबर वाली दिसंबर में। यहां तक तो सर बीसी है। गिन लीजिए मंथ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ महीने तक हमारे, समझ रहे हो सर। इसके बाद हमारा पच्चीस मिलना स्टार्ट हो गया। जनवरी का जनवरी में मिला होगा, फेब का फेब में मिला होगा, मार्च का मार्च में। कोई बच्चा ये नहीं बोले कि फेब उनतीस का होता है, मान लेते हैं मंथ एंड में मिल रहा है। तो यहाँ पे पच्चीस और यहाँ पे पच्चीस और यहाँ पे पच्चीस, तो सर देखा जाए तो तीन, तो पच्चीस इंटू में तीन। ये last day of the month की बात कर रहे हैं, first day of next month होगा तो देखो अप्रैल का तो अप्रैल में नहीं मिलेगा सर, अप्रैल का मिलेगा मई का, जून का, अगस्त, जुलाई का अगस्त में, सितंबर में अगस्त का, अक्टूबर में सितंबर, नवंबर, दिसंबर, जैन का कब मिलेगा? फेब में, और मार्च का आगे चला जाएगा। इसका मतलब सर आपका इंक्रीमेंट जैन में लग रहा है, लेकिन आपके हाथ में जनवरी में आपको बीस ही मिलेंगे। इस वाले कॉन्सेप्ट में जनवरी में पच्चीस मिल रहे हैं, लेकिन यहां मिलेंगे बीस का। सर अप्रैल में सैलरी नहीं मिलेगा क्या? मिलेगा सर, अप्रैल में मिलेगा पिछले साल वाला मार्च का। यानी देखा जाए सर सैलरी कैलकुलेट करें तो यहां पे बीस, फिर से बीस, ट्वेंटी ट्वेंटी मिलता जा रहा है। सर जैन में ये रहेगा, काउंट कर लीजिए बारह महीने। तो सर यहाँ पे जो कैलकुलेट करोगे ना, वो करोगे सर बीस हजार इंटू में दस होगा और पच्चीस हजार इंटू में दो ही होंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा दो लाख और ये हो जाएगा पचास हजार। देखिए सैलरी लास्ट डे और फर्स्ट डे में फर्क आ गया। अगर हमारा इंक्रीमेंट नहीं लगता है ना, अगर इंक्रीमेंट तब तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता सर। अच्छा ढाई होगा, हाँ ढाई लाख होगा सर ये। सर अगर इंक्रीमेंट नहीं लगता तो कोई लास्ट डे और फर्स्ट डे एग्जामिनर बोल रहा है ना सैलरी ड्यू तो पागल बना रहा है, कोई फर्क नहीं। लेकिन अगर सैलरी अगर ड्यू बता दे और इंक्रीमेंट लग जाए तो आपको ध्यान से सैलरी कैलकुलेट करना होगा। लॉ क्या कहता है, सैलरी आपका पूरे साल का वो माना जाएगा receive and due whichever is earlier. कहने का मतलब अगर आपको बोल दिया गया कि आपको एक अप्रैल को मिलेगा नेक्स्ट मंथ में, तो मिले भले ही आपको दस तारीख को, मान लेंगे कि एक तारीख को मिल गया है, गवर्नमेंट ये कहता है। ठीक है, हाँ बताइए डाउट क्या पूछ रहे हैं? यहाँ पे पच्चीस ही है, अच्छा वो बीस दिख रहा है, बीस दिख रहा है। अप्रैल में तो सर पच्चीस, हाँ बिल्कुल कुछ बच्चे कह रहे हैं सर मार्च वाला अप्रैल में मिलेगा पच्चीस, तो सर जब अप्रैल में मिलेगा पच्चीस तो ईयर हो जाएगा चेंज। हमने कब तक का निकाला है सर डेट, इसलिए पहले मेंशन किया यहां से यहां तक का, ठीक है। नेक्स्ट ईयर में फिर क्या होगा, कोई भी हो सैलरी कांस्टेंट है, पच्चीस पच्चीस इंटू बारह, पच्चीस पच्चीस इंटू बारह हो जाएगा। अभी हैंड रेज जितने बच्चों का आ रहा है, कुछ बच्चों का देख लेते हैं, कुछ बच्चों का हैंड रेज जिनका भी आता है मैं लूंगा, एक साथ ही हैंड रेज लूंगा, पहले मैं कॉन्सेप्ट फटाफट खिंचवाता जाता हूँ। सब जगह होता है आपको सैलरी कुछ भी हो सकता है, एक तारीख को मिल सकता है, तीस को मिल सकता है, कंपनी की पॉलिसी है वो।
देखो यहाँ पे मुद्दे की बात है, कई बच्चे ना इसमें कंफ्यूज ना हो। जब सैलरी इंक्रीमेंट लग, आपसे एग्जामिनर क्या पूछेगा, बोलेगा बेसिक सैलरी निकालिए एक साल का। आपने सोचा जी बीस हजार सैलरी है, आपने मल्टीप्लाई किया तो ज्यादातर बच्चों का आंसर ये वाला आ जाएगा और ये सही भी है। लेकिन अगर एग्जामिनर ने पूल बोल दिया नेक्स्ट डे ऑफ मंथ, यानी first day of next month मिलता है हमारा, तो उस केस में देखो सैलरी क्या आ रहा है। रियल लाइफ में, प्रैक्टिकल लाइफ में आपको फर्क ही नहीं पड़ता, पूरे साल की सैलरी जोड़ते हो क्या कभी? महीने का मिला पॉकेट में आए, बात खत्म। कहानी ये है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, सवाल के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको ध्यान में रखना पड़ेगा। और ये ध्यान में कब रखना है? जब इंक्रीमेंट लगेगा। अगर इंक्रीमेंट ही नहीं लग रहा क्वेश्चन में, तब तो भैया बारह महीने ही निकालने हैं। देखो यहाँ भी बारह महीने हैं, देखो दस और दो बारह, और यहाँ भी देखो दस, नौ और तीन बारह। अगर इंक्रीमेंट नहीं लगता तो मैं क्या करता, सीधा भाई बीस हजार इंटू में बारह, काम खत्म। समझे? जब क्वेश्चन में क्या लाइन आ जाए कि उसका इंक्रीमेंट लग गया है और उसी साल में और लास्ट डे और फर्स्ट डे वाली बात चल रही हो तो वो सर एग्जाम में एग्जामिनर ने बताया नहीं लास्ट डे है कि फर्स्ट डे, हमेशा मानो last day of the month मिल रहा है, उसके हिसाब से कैलकुलेशन करना है, प्रायोरिटी हमें इसको रखना है जब ना बताया जाए। ठीक है फैजन, मैंने बता दिया आपको कि जब कुछ ना बोला जाए तो फर्स्ट वाला मानिए, last day of the month. Anshika का कहना है कि सर फर्स्ट डे ड्यू में मंथ कहाँ से स्टार्ट करें? फर्स्ट डे ड्यू में देखो मंथ मेरा अप्रैल से होगा, अप्रैल में सैलरी रिसीव करेंगे हम, लेकिन अप्रैल महीने का नहीं करेंगे, उससे पिछले महीने का करेंगे हम। एक क्वेश्चन दे आपको करने के लिए, इस पे बुक दिखाइए। चलिए एक क्वेश्चन देते हैं आपको करने के लिए, आपके बुक में होगा, नहीं है तो मैं सामने डिस्प्ले पे दिखा देता हूं। और थोड़ा स्पीड में करिएगा सो that मैं जल्दी जल्दी समझा पाऊं आगे। हमने ग्रेड सैलरी तो कर लिया है, आ जाते हैं ड्यू सैलरी।
अभी भेज रहे हैं आपको क्वेश्चन, रुकिए डिस्प्ले करते हैं। कहाँ गया मेरा गूगल ड्राइव? चलिए आ गया। सर देखिए क्वेश्चन, मैं अभी आपको बोर्ड पे दिखा देता हूँ, एक एक करके करेंगे, है ना। देखिए आपको समझ में आ गया, बस मेरी तसल्ली के लिए मैं एक क्वेश्चन करना चाह रहा हूँ और कोई रीज़न है नहीं। मैं समझ गया कि आपको सर समझ में तो आ ही गया है, फिर आंसर भी पढ़वा देंगे, बुक का ही आंसर है। तसल्ली थोड़ा सा ये रहता ना कि हमें आ रहा है। चलिए क्वेश्चन थोड़ा सा मैं क्लियर कर दूं, शायद कुछ बच्चों को विजुअल ना हो, मेरी कोशिश तो यही है। हो जाओ भाई विजुअल नहीं होगा। चलिए कहता है यहाँ पे क्या, X is a employee ABC limited का getting salary forty thousand per month which is due on the last day of the month but paid seven day of next month. देखो ड्यू जो हुआ ना वो महीने के एंड में हुआ, लेकिन सैलरी दिया जाता है आपको। मैंने जब कॉन्ट्रैक्ट आपसे आपको ज्वाइनिंग पे रखा ना, मैंने बोला भैया मंथ के एंड में सैलरी मिल जाती है, तो ड्यू कब हो गया आपका? तीस को, लेकिन मैंने पेड किया आपको नेक्स्ट मंथ के सेवन को। एक वर्ड मैंने बोला था जल्दी जल्दी में कि आपका सैलरी कैलकुलेशन के लिए काम आता है due and paid whichever is earlier, उसको कंसीडर किया जाएगा। तो यहाँ पे सैलरी के पॉइंट ऑफ व्यू से आप तीस तारीख को काउंट करेंगे या नेक्स्ट मंथ के सेवन को काउंट करेंगे। ये तो पेड है और ये ड्यू है, तो विच एवर इज अर्लियर, ये वाला है ना तीस इस महीने का, सात तो अगले महीने चले गया भाई, तो अर्लियर कौन सा है ये? इसका मतलब यहाँ पे क्वेश्चन में वैसे बोल भी रहा है ड्यू लास्ट डे ऑफ, तो sir due last day of month है और सैलरी कितनी है इसकी चालीस हजार, तो सर बेसिक सैलरी बताइए कितनी होगी इसकी?
कोई इंक्रीमेंट नहीं है, बिल्कुल साधारण क्वेश्चन। और एक बात और बता दीजिए, सैलरी जो मिलेगा वो अप्रैल से मार्च तक का होगा या फिर अप्रैल आपका फेब से लेके, जो मैंने बताया था अप्रैल से लेके फेब तक का रहेगा, जैसे पहले किया था ना हमने, मार्च से फेब रहेगा ये, ठीक है ना, मार्च से फेब रहेगा या अप्रैल टू मार्च रहेगा, अप्रैल टू मार्च रहेगा। और सैलरी काफी बच्चों ने सही जवाब भी दे दिया। सैलरी कह रहे हैं सर बहुत आसान क्वेश्चन है, इसमें तो कोई जान ही नहीं है क्वेश्चन में, बारह से मल्टीप्लाई करिए खत्म करिए इसे, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, आंसर जिसको देखना है बुक में देख सकते हैं, बाकी आंसर लिखा है फॉर द असेसमेंट ईयर बाईस तेईस में relevant previous year, therefore भी salary for the month April to March रहेगा, जो कि हमें पता है। चलिए अगर आपका आंसर ये हो, क्वेश्चन कट गया, चलो कोई बात नहीं, मैं ओरली बोल देता हूँ। कहता है कि assume in the above case पहले वाला ही है सर, फोर्टी थाउजेंड ही सैलरी है, लेकिन first day of the next month होगा और जो पेड होगा सेवंथ को होगा, first day of next month यानी नेक्स्ट मंथ की बात कर रहा है। तो आपको सबसे पहले तो ये कैटेगराइज करना है पूरे साल का सैलरी, इंक्रीमेंट लग नहीं रहा तो सर पूरे साल का सैलरी में कोई बदलाव नहीं आएगा, चार लाख। लेकिन सर यहाँ पे जो सैलरी मिलेगा ना वो अप्रैल में नहीं मिलेगा, मार्च वाला सैलरी मिलने वाला है और टू फेब तक ये जाएगा, ठीक है। चलो एक इंक्रीमेंट वाला भी देख लेते हैं, यहाँ पे भी सेम कह रहा है सर मार्च से सैलरी मिलेगा नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में, वो पढ़ लेंगे आप। कोई इंक्रीमेंट वाला है नहीं क्या? Assume in the paid salary में इन एडवांस। चलिए ऐसा कोई था नहीं इंक्रीमेंट वाला, मैंने एग्जाम्पल लेके करा दिया। यहां तक किसी को कोई डाउट कोई परेशानी तो बताइए, इसके बाद करेंगे ना, नहीं एचपी पहले। हम्म नहीं तो पूछ लो, मैं किसी का भी लूँगा डाउट, ठीक है ना। देखिए दो चीजें हैं, अभी तक जो भी सैलरी स्टार्ट हुआ है ना, हमने दो ही चीजें सीखी है, बेसिक सैलरी को निकालना। आप फॉर्मेट में जाएँगे तो मैंने कहा था सैलरी कब खत्म हो जाएगा सर? सैलरी तब खत्म हो जाएगा जब आप ये तीनों चीजें सीख लेंगे, जिसमें से पहली चीज निकालना सीख चुके हैं बेसिक सैलरी। अब हमें सीखना होगा अलाउंसेस, फिर सीखेंगे हम परचेजेस। जब ये तीनों चीजें सीख लेंगे तो सैलरी हो जाएगा खत्म। तो अब कुछ डिडक्शन बात कर लेते हैं, ये ये दोनों को थोड़ी देर रेस्ट दे देते हैं, हम बात कर लेते हैं डिडक्शन की, ठीक है ना। चलिए सर डिडक्शन की बात करते हैं। कुछ बच्चे क्वेरी भी पूछ रहे हैं, जिनका क्वेरी है एक बार देख लेते हैं, चैट में क्वेरी देना आप। गुड इवनिंग, कुछ बच्चे लेट ज्वाइन हो रहे हैं।